जिला कॉंग्रेस कमेटी जन समस्या निस्तारन प्रकोष्ट के जिला अध्यक शाकिर अली राइनी ने अपनी कारिकरताओं के साथ जिला मुख्याले पर नीजी चिकिस्त को द्वारा अपनी तीस में बढ़ोतरी करने को लेकर परदर्शन किया और दो सूतरी ग्यापन जिला सरकार ने धारित करें गरीब अनाप्षना पैसे लिए जा रहे हैं और आट सुरूपे लेकर हजार रुपे तक मुख्या मंत्री से ग्यापन के माद्यम से मांग करते हैं कि पर्चे की फीस 200 रुपे आट दिन के लिए उनी चाहिए कि जिससे गरीब आदमें असानी से अपन के लिए जा रहे हैं ऑपरेशन की फीज पांस जार रुपे होनी चाहिए जिससे सरकार निर्दारित करें ठता जोला साब डॉक्टरों के खिलाब भी टेजी से अभ्यान चलाया जाए सरकारी होस्पिटल की वेवस्ता और अच्छी की जाए जिससे गरीब आदमी का उपचार और सही तरीके से हो सके और डॉक्टरों का स्टाब बढ़ाया जाए जितनी अच्छी सुविदा सरकारी अस्पताल में हैं इस समय पहले से बहतर है और अधिक सुविदा बढ़ाया जाए और ऐसा ही एक और अस्पताल खोल जाए ताकि गरीब को प्राइवेट नर्सिंग हो में नहीं जाना पड़े हर प्रकार के जाचे सरकारी अस्पताल में ही होनी चाहिए जिससे नर्दन रोग्यों को परेशानी का सामना ना करना पड़े और जच्छा बच्चा अस्पताल में भी इस्थाप बढ़ाया जाए ग्यापन देने वालों में शाकिर अलीराईनी अभ जन समस्या निस्तारान प्रकोष आज यह संबन में दिया है दो सूत्री अगयापन स्रीमान जिलादिगारी द्विगे द्वारा यह मंचाई फिस्च ले रहे हैं प्राइविट डॉक्टर वो जो है तो बाफिस ली जाए और गरीब जनता से गरीब जनता परेशान है और सर परेशान है आठ सो से लेकर अजार रुके तक भी जा रही है हम चाहते हैं 200 रुपए होना चाहिए माँ तरहाट दिन के इससे गरीब आदमी दे सके जाचे वी जाचों के पैसे भी कम होना चाहिए और सरकारी हस्पताल में आज भी विविस्ता साहिए तो क्या चाहते हैं हम के चाहते हैं 200 रुपा होने चाहिए इस संब्ध में किसको ग्यापन देंगे आप इस संब्ध में जो है तो मुख्य मंतिर जी को ग्यापन भेज़ा जा रहा है स्रीमाज मुरादवाद जिलादिकारी द्वारा